नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं। ये देश के लिए और जनता के लिए काफ़ी अच्छी बात है। लोग काफ़ी खुश हैं इस बात से कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले पिछले कार्यकाल में बहुत सारी चीज़ें की देश के लिए। उन्होंने राम मंदिर का निर्माण किया, जिसे लेकर लोगों के अंदर एक खुशी सी थी। जो कई सालों से बंद हुए राम मंदिर का निर्माण हुआ तो लोगों के अंदर एक झलक सी उठी थी। जिस तरह से कलाकार से लेकर के विदेश के लोग तक राम मंदिर का भव्य निर्माण देखने आ रहे थे, वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री की प्रशंसा करके ही जा रहे थे। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने हैं, जिसे लेकर बिहार की जनता उनसे काफी उम्मीद लगाई है और ये देखते हुए नजर आ रहा है। जी हाँ, बिहार में कई सालों से बंद हुए एक्सप्रेसवे की फाइल खुल गई है। जी हाँ, बिहार में बनने जा रहा है दो एक्सप्रेसवे, जिसे लेकर के लोग काफी खुश हो गए हैं। जी हाँ, लोगों के अंदर फिर से एक उम्मीद और एक चमक जग उठी है। लोगों का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कार्यकाल संभालते ही बिहार के लिए ऐसी चीजें कर रहे हैं, ये काफी अच्छी बात है और जनता काफी खुश है। लोगों का जिस तरह से उन पे भरोसा था वो कहीं ना कहीं सच नजर आ, सच नजर होते हुए दिख रहा है। तो आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कुछ ऐसी बातें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस तरह से एक्सप्रेसवे को शुरू करने की लग्न से लग गए हैं। केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार बनते ही बिहार को सौगात मिली है। लंबे समय से लटके हुए दो एक्सप्रेसवे की फाइल खुली और बिहार में बनने वाले दोनों एक्सप्रेसवे का रास्ता साफ हो गया है। वहीं केंद्र सरकार ने दोनों एक्सप्रेसवे को लेकर डीपीआर मांगा है। उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने यह जानकारी दी है। उप मुख्यमंत्री सह सड़क निर्माण मंत्री विजय कुमार सिन्हा ने जानकारी दी है कि केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्रालय ने गोरखपुर, किशनगंज, सिलीगुड़ी और रक्सौल हल्दिया एक्सप्रेसवे की डीपीआर अविलंब तैयार करने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि हाई स्पीड कॉरिडोर के निर्माण से बिहार के कई जिलों में विकास की गति पकड़ेगी और देश को विकसित बनाने में बिहार मददगार हो। केंद्रीय मंत्रालय ने लक्ष्य तय किया है कि दोनों एक्सप्रेसवे के 100-100 किलोमीटर खंड का काम इसी वित्तीय वर्ष में शुरू कर दिया जाएगा। वहीं भारत माला परियोजना के तहत दोनों एक्सप्रेसवे का डीपीआर तैयार किया जा रहा था, लेकिन पिछले कई महीने से ये ठंडे बस्ते में था। और केंद्र सरकार ने दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत का विजन का लक्ष्य तय किया है, तो उसके तहत भारत माला परियोजना दो के तहत 5077 किलोमीटर एक्सप्रेसवे को मंजूरी दी है। इसमें बिहार के दोनों एक्सप्रेसवे को शामिल किया गया है। वहीं रक्सौल से शुरू होकर हल्दिया तक जाने वाला एक्सप्रेसवे 719 किलोमीटर लंबा होगा और बिहार के अलावे झारखंड, पश्चिम बंगाल से भी एक्सप्रेसवे जुड़ेगा।
वहीं बात किया जाए गोरखपुर किशनगंज सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे की, तो गोरखपुर किशनगंज सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे की लंबाई 521 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला यह एक्सप्रेसवे बिहार होते ही पश्चिम बंगाल तक जाएगा। यह एक्सप्रेसवे गोरखपुर पानीपत एक्सप्रेसवे से भी जुड़ेगा। ऐसे में गोरखपुर होते हुए किशनगंज और सिलीगुड़ी तक इसका सीधा संपर्क हो जाएगा। वहीं विजय कुमार सिन्हा ने जानकारी दी है कि Raxaul Haldia high speed corridor के लगभग तीन सौ सड़सठ किलोमीटर और गोरखपुर किशनगंज हाई स्पीड कॉरिडोर के लगभग 416 किलोमीटर सड़क का निर्माण होगा। इसके अतिरिक्त पहले से भी वाराणसी कोलकाता एक्सप्रेसवे की 170 किलोमीटर सड़क पर काम चल रहा है। और विजय कुमार सिन्हा ने यह भी कहा कि Raxaul Haldia high speed corridor Bihar के पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, लखीसराय, जमुई और बांका जिले से गुजरेगा। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल में आते ही कामों का जायजा शुरू हो गया है। जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे एक्शन मोड में दिख रहे हैं, वहीं बिहार में एक्सप्रेसवे बनाने की तैयारी जोरों से चल रही है। उसी पे विजय कुमार सिन्हा ने सारी बातें स्पष्ट रूप से कहा कि कहां कितने किलोमीटर तक ये एक्सप्रेसवे रहेगी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार को लेकर के और जो उनका विजन है विकसित भारत को लेकर, उसके तहत वो इस एक्सप्रेसवे को भी जोड़ रहे हैं और काफी शानदार तरीके से एक्सप्रेसवे बनेगा और लोगों को कोई यातायात का दिक्कत नहीं होगा। तो इसी तरह तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news 24 पर। अगर आप मुझे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर Facebook पे देख रहे हैं तो Facebook पे फॉलो और लाइक कीजिए और आपका कोई विशेष जानकार है तो आप उस पर जानकारी साझा करिए। धन्यवाद।